Hello fellow entrepreneurs India में बहुत सारे लोग जब भी, भी कोई बिज़नेस करना चाहते हैं तो उनके मन में स्कूल खोलने का विचार ज़रूर आता है क्योंकि हमारे यहाँ की शिक्षा व्यवस्था में बहुत सारी कमियाँ हैं और ये एक सक्सेसफुल बिज़नेस होने के साथ साथ एक अच्छा सामाजिक कार्य भी माना जाता है इसलिए बहुत सारे लोग स्कूल खोलना चाहते हैं। बट स्कूल खोलने में सबसे बड़ी समस्या जो हम लोगों के सामने आती है वो ये है कि स्कूल के लिए बहुत सारी गवर्नमेंट परमिशंस की रिक्वायरमेंट होती है, जिसके बारे में आपको जो प्रॉपर जानकारी है वो किसी भी गवर्नमेंट वेबसाइट पे आसानी से नहीं मिलती है। तो आइए आज इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह का स्कूल खोलने के लिए हमें कौन कौन सी परमिशंस रिक्वायर्ड होती हैं। ये जो मैं आपके साथ अनुभव साझा कर रहा हूँ, ये मैंने अपने पिछले सात साल में Gyankriti School इंदौर में चलाते हुए प्राप्त करे हैं। और हमने Gyankriti School की शुरुआत आईआईटी बॉम्बे से ग्रेजुएशन करने के बाद करी थी। तो चाहिए तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि कि एक प्ले स्कूल को कैसे प्रारंभ किया जाता है। तो सबसे आसान जो तरीका होता है वो स्कूल शुरू करने का, वो ये होता है कि आप कोई प्ले स्कूल, प्री स्कूल या प्री प्राइमरी स्कूल जिसको बोलते हैं, वो हम स्टार्ट करें। तो प्ले स्कूल के सबसे फीचर्स क्या होते हैं कि आपको उसमें pre nursery classes, nursery classes, K G one और के जी टू। कई लोग के जी वन, के जी टू को अपर के जी, लोअर के जी या जूनियर के जी, सीनियर के जी भी बोलते हैं। इसके साथ ही आप स्कूल जो प्ले स्कूल होता है उसमें कई लोग साइड बिजनेसेस जैसे डे केयर या शाम को एक्टिविटी क्लासेस भी चलाते हैं। प्ले स्कूल ओपन करने के लिए आपको कोई भी प्राइवेट जो स्ट्रक्चर होता है, जैसे आप कोई भी शॉप खोलने के लिए जो भी आपको परमिशंस रिक्वायर्ड होती हैं, वही सब आपको यहाँ पे लेनी होती हैं। जैसे किसी भी आप प्रोप्राइटरशिप में, पार्टनरशिप फर्म में, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में या एलएलपी में भी आप प्ले स्कूल या प्री स्कूल चला सकते हैं। अब प्ले प्ले स्कूल या, या प्री स्कूल खोलने के लिए हमें किस टाइप की लोकेशन की रिक्वायरमेंट होती है? तो एक्चुअली आप ये रेसिडेंशियल और कमर्शियल दोनों ही टाइप की प्रॉपर्टीज़ में चला सकते हैं, लेकिन ये प्रिफर्ड होता है कि आप इसे रेसिडेंशियल एरिया में चलाएँ, क्योंकि बच्चों को कमर्शियल एरिया में उतनी सेफ्टी और पढ़ने के लिए अच्छा एनवायरनमेंट नहीं मिलता। इसलिए आप किसी भी टिपिकल बंगलोज में या फिर मेट्रोज में, अपार्टमेंट्स में भी लोग प्री स्कूल चलाते हैं। परमिशन के लिए आपको केवल जो भी आपके लोकल म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है या ग्राम पंचायत है, वहाँ से जो भी आपको शॉप खोलने के लिए जो परमिशन चाहिए होती है, जैसे गुमास्ता लाइसेंस है, शॉप या एस्टैब्लिशमेंट एक्ट का लाइसेंस है, सिर्फ आपको वो लेना होता है। और ये लाइसेंस लेने के बाद आपके जो भी एग्जिस्टिंग इलेक्ट्रिसिटी, वाटर वगैरह के जो कनेक्शंस हैं उनको भी कमर्शियल में कन्वर्ट कराना होता है। सबसे अच्छी बात ये है प्री स्कूल के बारे में कि इसके लिए आपको किसी भी तरह की सेंट्रल गवर्नमेंट से या स्टेट गवर्नमेंट के एजुकेशन डिपार्टमेंट से कोई भी परमिशन लेने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो प्री स्कूल में सबसे कम परमिशन रिक्वायर्ड होती है, इसीलिए इसको लोग बहुत ज़्यादा प्रेफर करते हैं। अब अगला हम देखते हैं कि हम हायर क्लासेस के स्कूल कैसे खोल सकते हैं। तो एक बार आप प्री स्कूल से जैसे ही आगे बढ़ते हैं, जैसे आपने फ़र्स्ट क्लास स्टार्ट कर दी तो फिर आपको या तो फिफ्थ तक की परमिशन लेनी होती है या फिर एट्थ तक की परमिशन लेनी होती है। सो, आप प्री नर्सरी से फिफ्थ तक की या प्री नर्सरी से लेके एट्थ तक की परमिशन ले सकते हैं। तो ये किस चीज़ पे डिपेंड करता है कि आपके जो स्टेट के जो रूल्स हैं उसमें किस क्लास के खोलने के लिए कितनी बड़ी बिल्डिंग की रिक्वायरमेंट होती है उस पर यह निर्भर करता है। एक इंपॉर्टेंट बात ये भी ध्यान रखनी है कि जब आप फिफ्थ या एट्थ तक का स्कूल चला रहे हैं तो उसके अंदर कोई भी साइड बिजनेसेस आप नहीं चला सकते हैं। जैसे कि हम प्री स्कूल में डे केयर या एक्टिविटी क्लासेस चला रहे थे, वैसा प्रॉपर स्कूल में संभव नहीं होता। अब लीगल स्ट्रक्चर क्या होता है? जो प्रॉपर स्कूल होते हैं, उसमें आपको एक तो नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए। यानी गैर मुनाफा वाली जो संस्थाएँ होती हैं कि केवल वही फिफ्थ या एट्थ तक के स्कूल चला सकते हैं। तो इसके लिए आप या तो सेक्शन एट कंपनी रजिस्टर कर सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया से, या फिर आपके स्टेट से ट्रस्ट या सोसाइटी भी आप रजिस्टर करवा सकते हैं। जैसे मैंने बताया कि आप फिफ्थ या एट्थ तक की परमिशन लेते हैं तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपने एट्थ तक की परमिशन ले ली तो आप एक बार में एट्थ तक की क्लासेस आपको स्टार्ट करनी पड़ेंगी। आप परमिशन किसी भी क्लास तक की ले सकते हैं और आपके जिस भी क्लास में एडमिशन आ रहे हैं, सिर्फ़ उतनी क्लासेस आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो सपोज़ आपके पास फ़र्स्ट या सेकंड क्लास तक के ही बच्चे हैं तो आप सिर्फ़ फ़र्स्ट सेकंड तक की ही आप क्लासेस रन करिए और परमिशन आप एक बार में एट्थ स्टैंडर्ड तक की भी ले सकते हैं। देन आपको इसके लिए अप्रोच कैसे करना होता है? सो, स्कूल चलाने के लिए ये इंपॉर्टेंट है कि आप कोई कमर्शियल या एजुकेशनल प्रॉपर्टी में ही स्कूल ओपन करें। रेसिडेंशियल एरिया में रेसिडेंशियल जो हाउसेस होते हैं उसमें स्कूल नहीं चलाए जा सकते। फिर आपको इसके लिए एक डायस कोड लेना होता है जो भी आपका जिला शिक्षा केंद्र होता है आपके स्टेट का वहाँ से आपको डायस कोड मिलेगा। देन आप जो वहाँ का राइट टू एजुकेशन एक्ट है इसमें भी आपको रजिस्टर करना होता है। तो राइट टू एजुकेशन एक्ट में आप रजिस्टर करते हैं, वहाँ से एक सर्टिफिकेट मिलता है, उससे आप एक स्कूल की तरह रिकॉग्नाइज हो जाते हैं। देन आपके स्कूल में कितने एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं, जैसे सपोज़ आपके टेन टू फिफ्टीन या ट्वेंटी से ज़्यादा अगर एम्प्लॉयज़ हो जाते हैं आपके स्कूल में तो आपको पीएफ और ईएसआईसी की भी परमिशन लेनी होती है। और जो भी आप कंपनी, ट्रस्ट या सोसाइटी रजिस्टर करते हैं, उससे रिलेटेड भी सारे कंप्लायंसेस आपको फॉलो करने होते हैं।
अब जो लास्ट स्ट्रक्चर आता है, जो प्रॉपर स्कूल होता है मतलब नर्सरी से लेकर ट्वेल्थ तक का स्टैंडर्ड का स्कूल होता है, ये भी काफ़ी हद तक फिफ्थ और एट्थ स्टैंडर्ड के स्कूल जैसा ही होता है। जैसे इसमें आप सारी क्लासेस रन कर सकते हैं, कोई भी साइड बिजनेसेस अलाउ नहीं है। लीगल स्ट्रक्चर भी जैसा फिफ्थ या एट्थ स्टैंडर्ड के स्कूल के लिए चाहिए होता है, बिल्कुल वही होता है कि एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए। देन परमिशन में जो भी हमें एट्थ स्टैंडर्ड तक के लिए परमिशन चाहिए, वो सारी परमिशन होनी चाहिए। उसके अलावा जब आपके बच्चे नाइन्थ क्लास में पहुँच रहे हैं, उससे पहले आपको पर टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए एफिलिएशन लेना होता है। एफिलिएशन जो होता है, वो आपको किसी बोर्ड से लेना होता है। तो अब हमारे पास किस किस बोर्ड से एफिलिएशन के ऑप्शंस हैं? तो स्कूल को एफिलिएट कराने के तीन तरीके हो सकते हैं। या तो हम किसी स्टेट बोर्ड से लें, या नेशनल बोर्ड से लें, या फिर इंटरनेशनल बोर्ड से लें। अब स्टेट बोर्ड में आपके पास कौन कौन से ऑप्शन है? तो स्टेट बोर्ड में आप सिर्फ़ उसी स्टेट बोर्ड से एफिलिएशन ले सकते हैं जिस राज्य में आपका स्कूल है। तो सपोज़ आपने इंदौर में स्कूल खोला है तो आप गुजरात के स्टेट बोर्ड से एफिलिएशन नहीं ले सकते, आपको सिर्फ़ मध्य प्रदेश के स्टेट बोर्ड से ही एफिलिएशन मिलेगा। इससे जो ज़्यादा पॉपुलर बोर्ड्स होते हैं, जैसे कि नेशनल बोर्ड्स जो हैं सीबीएसई इससे भी आप एफिलिएट कर सकते हैं। सीबीएसई जो है न्यू दिल्ली बेस्ड है और ये पूरे इंडिया में एफिलिएशन प्रोवाइड करता है। देन जो सेकंड मोस्ट पॉपुलर बोर्ड है इंडिया में, वो है आईसीएसई के नाम से जाना जाता है। उसका एक्चुअल नाम सीआईएससीई है। ये दोनों ही भारत सरकार के बोर्ड हैं, गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया के बोर्ड हैं, इनसे भी आप एफिलिएशन ले सकते हैं। और थर्ड जो हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है, वो होता है इंटरनेशनल बोर्ड्स का। सो इंटरनेशनल बैकलॉरिएट जो आईबी बोर्ड नाम से जाना जाता है, या फिर कैम्ब्रिज इंटरनेशनल एग्जामिनेशन आईजीएससीएसई नाम से भी पॉपुलर है। ये यूजुअली मेट्रोज में ज़्यादा पॉपुलर है अभी, छोटे शहरों में ये वाले स्कूल्स अभी बहुत कम आए हैं। अब आपको एक बात ये समझना बहुत ही ज़रूरी है कि आप एफिलिएशन के लिए अप्लाई तभी कर सकते हैं जब आप एट्थ स्टैंडर्ड से ऊपर का स्कूल चलाना चाहते हैं। उससे छोटी क्लासेस के स्कूल के लिए आपको कोई भी state board, CBSE, ICSE, IB, Cambridge कोई भी एफिलिएशन आप ले ही नहीं सकते, ना ही कोई रिक्वायरमेंट है लेने की। अगर आपके स्टेट में फिफ्थ या एट्थ क्लास में भी बोर्ड एग्जाम होते हैं तो वो आप जो आरटी एफिलिएशन लेते हैं, जो आरटी का रिकॉग्निशन लेते हैं, उसके साथ ही आपको फिफ्थ और एट्थ बोर्ड की भी परमिशन मिल जाती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये भी ध्यान रखने वाली है कि बहुत सारे स्कूल आजकल इंटरनेशनल स्कूल नाम रखने का ट्रेंड बन गया है। ABC international school, X Y Z international school. तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो आईबी या कैम्ब्रिज से एफिलिएटेड है। उन लोगों ने अपने मन से ही खुद का नाम इंटरनेशनल स्कूल रख लिया है। इसके लिए इंटरनेशनल नाम रखने के लिए आपको किसी भी परमिशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। लोग अपने मन से आ, किसी भी स्कूल का नाम इंटरनेशनल स्कूल रख देते हैं।
अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि अगर आपको खुद का स्कूल खोलना है तो एक आइडियल तरीका क्या हो सकता है। ये जो मेरा पर्सनल अनुभव है Gyankriti School चलाने के लिए, उसके बेसिस पे मैं आपको शेयर करना चाहूँगा। तो सबसे पहले आप कोई एक टेम्परेरी कैंपस में, जैसे आपका कोई खुद का बंगलो वगैरह हो, तो आप उसमें प्री स्कूल स्टार्ट कर सकते हैं। तो सपोज आपने इस साल प्री स्कूल कैंपस स्टार्ट किया, उसके एक दो साल बाद आप चाहें तो कोई खुद की लैंड ले सकते हैं या फिर कोई बिल्डिंग वगैरह बड़ी आपको अवेलेबल हो जाती है, तो आप वहाँ पे जाके प्राइमरी स्कूल सेटअप कर सकते हैं और उसको एक दो साल में आप चाहें तो मिडिल स्कूल में भी अपग्रेड कर सकते हैं। मिडिल स्कूल में अपग्रेड करने के बाद ही आपकी धीरे-धीरे करके एफिलिएशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। ज़्यादातर बोर्ड से आपको एफिलिएशन लेने में दो से तीन साल तक का समय लग सकता है। तो जैसे ही आप मिडिल स्कूल स्टार्ट करते हैं, आपको पैरेलली टेंथ और ट्वेल्थ की एफिलिएशन के लिए भी प्रोसेस स्टार्ट करनी होगी। तो ये सारी प्रोसेस होने में हमको दो से तीन साल लग जाता है। तो एक्चुअली अगर आप नर्सरी स्कूल अभी स्टार्ट कर रहे हैं और प्रॉपर ट्वेल्थ तक का स्कूल बनने में आपके पास अगर बहुत सारा बजट है, आपको पैसे की कोई कमी नहीं है, तो आप चार से पाँच साल लग सकते हैं। और जिनके पास बजट की लिमिटेशन है उनको दस से पंद्रह साल भी लग सकते हैं नर्सरी से ट्वेल्थ तक का स्कूल स्टार्ट करने के लिए। अगर आपको स्कूल खोलने के लिए किसी भी तरह की हेल्प की रिक्वायरमेंट है या आप स्कूल खोलने से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप मुझे मेल कर सकते हैं Yograj at Gyankriti dot com पे। आ, मैंने आईआईटी बॉम्बे से बीटेक और एमटेक किया है और हम लोग पिछले सात साल से Gyankriti School इंदौर में चला रहे हैं। आ, आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.